अब समय की मांग है कि देश में एक सेकुलर सिविल कोड हो हमने कॉमिनल सिविल कोड में 25 साल बिताए हैं अब हमें सेकुलर सिविल कोड की तरफ जाना होगा कानूर दर्म के आधार पर डेश को बाठते जो ऊंच नीच का कारण बन जाते हैं ऐसे कानूरों को आधुनिक समाज में कोई स्थान नहीं हो सकता है कि जी सिवील कोड को हम लेकर के जी रहे हैं वो सिवील कोड सच मुझ में तो एक प्रकार का communal सिविल कोड है हमारे देश में सुप्रिम कौट ने बार-बार कि इनिफर्म सिविल कोड को लेकर जे चर्चा की है अनेक बार आदेश दिये हैं क्योंकि देश के एक बहुत बड़ा वर्ग मानता है और उसमें सच्चाई भी है कि जिस सिविल कोड को हम लेकर के जी रहे हैं वो सिविल कोड सच मुझ में तो एक प्रकार का कॉम्मिनल सिविल कोड है बेदबाव करने वाला सिविल कोड है ऐसे सिविल कोड से जब सम्मिदान के 75 वर्ष मना रहे हैं और सम्मिदान की भावना भी जो हमें कहती है करने के लिए देश की सुप्रिम कोड भी हमें कहती है करने के लिए और तब जो सम्मिदान निर्माताओं का सपना था उस सपने को पूरा करना हम सब का दाइत्व है और म जो कानून दर्म के अधार पर देश को बाटते जो उच्छ नीज का कारण बन जाते हैं ऐसे कानूनों को आधुनिक समाज में कोई स्थान नहीं हो सकता है और इसलिए मैं तो कहूंगा अब समय की मांग है कि देश में एक सेकुलर सिविल कोड हो हमने कॉमिनल सिविल कोड में 15 साल बिताए है अब हमें सेकुलर सिविल कोड की तरफ जाना होगा और तब जाकर के देश में धर्म के अधार पर जो बेदबाव हो रहे हैं सामान नागरी को जो दुरी महसूस होती है उससे हमें मुक्ति में लेगी झाल